बड़ी कमपनियों के तरफ से कई स्टॉल लगाए गए कमपनिया आप यूपी में काफी बड़े स्थर पर निवेश करेंगी ग्राउंड बेकिंग सेरिमनी के बाद हमारे समवादाता ने कई कमपनियों के स्टॉल पर जा करके जैजा भी लिया इस वक्त हम उस जगे पे मौजूद हैं जहां पर एक जनपद एक उतपाद की जो है वो इस्टॉल लगाए गए गए और साथ इसाथ जो दीगर कमपनिया उत्तर पर देश में निवेश करने वाली हैं उनके भी स्टॉल लगाए गए हैं आपको दिखाएंगे यह आप तस्वेरों में दे सकते हैं ग्लैंट गुप आफ इंडिस्ट्री का जो है वह में इस्टॉर लगाया गया है क्या क्या है प्रोटेक्ट आपके आपके सामें हमारी कंपनी हैं हम लोग स्टील बनाते हैं हमारे दो प्लांट हैं एक यहाँ पे एक प्लाट हमारा गुजराद गांधी दाम में MP योपी निली बना एक बांट 15 लां Paul में 8510 एक टलौ में 660 के हैज factgar बनाते है अफम अपना पावर्थ भी मॉनाते हैं यह आउसे अब देख सकते हैं बुलन्द शहर का यहां पर यह इस्टॉल लगाया गया है ओडी ओपी के तहत यह इस्टॉल लगा है इसमें तमाम क्रॉकरी के सामान है आप तस्वीरों में देखिए किस तरह से खुबसूरत जो है वो प्लेटें हैं और दीगर आइटेम हैं जो किचन के आइटेम हैं क्रॉकरी का सामान है वो स कप इनको सरकार लगतार प्रमोट करने का काम कर रही है और एक निए का वह यहाँ पे लगाया गया इसमें इलाइची है और आपका सौट में है लक्जीरियस में हमारा ये देखिए आज़ार रुपे किलो सौट बस्म के साथ में अच्छे ये सौट बस्म इसमें मिला हुआ है जी अब इसी के उपर अगर लेयर हो जाती है सोने की जैसे चांदी की वर्क होती है उसी तरह सोने की वर्क हो जाएगी तो एक क्यावन अजार रुपे किलो हो जाएगा आप देख रहा हैं कितना जबदत गुड जो है वो तिल का है गुड सौट गुड इलाइची गुड मुण फली गुड चौकलेट और सोने के भस्म का भी गुड है इसी तरह से मेरट का भी आप देख सकते हैं कि सामान यहां पे उपलब्द है तमाम चीजें हैं और ये अलीगर के ताले जो है वो मशूर है तो उस हिसाब से लॉक अब तो आ गए है वो ताले वो वाले नहीं बचे हैं अब ये लॉक आ गए है अलीगर का लेकिन ये भी प्रमोट कर रही है आप मुरादाबाद का देख लीजे यहां पे पीतल का सब सामान मिलता है मुरादाबाद का ये भी तब तैयारी यहां पे इस्टॉल लगाए गए थे आप कितने खुबसूरत पॉर्ट रखे हुए हैं तो इस तरह से सरकार की तरफ से जो है वो प्रदे है और ये पांच मेने पुराने पानी का सैंपल मेंने रखा हुआ कि जब बारिश के दिनों में हिमालियन रीवर जब एक्टिवेट हो जाती है उसी से इस चावल की सिचाई होती है और इसके फ्रेग्रेंस देखिया हिंदूस्तान में सबसे महंगा बिकने वाला चावल इस इसना शानदार ये एक किलो चावल कितने का है इंटरेशनल मार्केट में धायजार रुपे किलो का है उतर परदेश में निवेश की आज तीसरी ब्रेकिंग सेरेमनी बनाई गई है और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी यहां पे पहुंचे थे यह आप देख सकते हैं तस्व तरीके से सारे के सारे मॉडल यहां पर प्रस्तुत किये गए हैं और एक एक करके अलग अलग जगाओं पर जो है वो उनको सजाया गया है सर यह क्या क्या तैयार करके रहे हैं किस चीस के माडल है यह देखिए लूलू मॉल लकनू में आ रहा है जो की गल्फ का बहुत का लिए और फूर अन्साय वारा मॉल आ रहा है लूलू मॉल करके यह जयाइद पत अंसल सिटी में है और चार तारीक को इसका इन्शाहलवा इनाघ्रेशन अगरता बहुत है नोधा में बहुत बड़ा ग्रेटन नोधा में बहुत बड़ा फूट पार्क आ रहा है जिसमें कि food processing units वगरा है, marketing, supplies, everything is there. फिर प्रियाग राज में आ रहा है और वारा नसी में हम लोगा. कितने प्रोजेक्ट उतर प्रदेश में हैं? यह अभी total हम लोगे पांच हैं, पांच प्रोजेक्ट हैं. और तमाम आप देख सकते हैं, और भी तमाम जो है, वो टेक्नलोजी के लिए तमाम चीजें जो है, वो यहाँ पे मौझूद हैं. तस्वीरों में देखिये किस तरह से जो है, वो काम यहाँ पे चल रहा है. यह क्या चीजें हैं, यह क्या लगाए के कौन सी कंपनी से हैं? यह लगा लो कि आप हर देश में जा चुके हैं, सिंगापूर में, यूरोप में, आस्ट्रेलिया में. कमरमेन ग्रीश के साथ सीमा आपने कुई भार समचार लखना हो. इस बुड़े में फलाल इतना ही, नमस्कार.